दुनिया के इतिहास में कई ऐसी घटनाएं हुई हैं जिनके रहस्य से आज तक कोई पर्दा नहीं उठा सका है। इतिहास के इन रहस्यों को कई इतिहासकारों और वैज्ञानिकों ने सुलझाने की कोशिश की, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। आइए जानते हैं दुनिया के पांच सबसे बड़े रहस्यों के बारे में जिन्हें अभी तक नहीं सुलझाया जा सका है। पांच सौ सतासी ईसा पूर्व बेबीलोन की सेना ने यरूशलेम पर हमला किया था। इस हमले में यहूदियों के शहर को पूरी तरह से तबाह कर दिया था। इसके साथ ही उनके पहले मंदिर को भी तोड़ डाला था। उस दौरान मंदिर में रखे आर्क ऑन ऑफ कॉवेनेंट का क्या हुआ, यह अभी भी रहस्य है। आर्क ऑफ कॉवेनेंट में दस धर्मों के आदेशों की किताबें थीं। अभी भी यह बड़ा सवाल है कि आर्क ऑन ऑफ कॉवेनेंट को कौन लेकर गया, यह कहाँ गया, इस बात के कोई सबूत नहीं है। कुछ लोगों का मानना है कि आर्क ऑफ कॉवेनेंट को बेबीलोन की सेना यरूशलेम पर कब्जा करने के बाद अपने साथ लेकर चली गई, तो वहीं कुछ लोग मानते हैं कि हमले के पहले ही इसको कहीं छिपाकर रख दिया गया था। जब मसीहा वापस जाएंगे तो आर्क ऑन ऑफ कॉवेनेंट मिल जाएगा। यह भी माना जाता है कि आर्क ऑन ऑफ कॉवेनेंट को बेबीलोन की सेना ने तबाह कर दिया था। कनाडा के नोवा स्कोटिया के पास स्थित ऑक आइसलैंड में बड़ा खजाना होने की बात कही जाती है। दो सदियों से भी अधिक समय से यह बात कहानियों के माध्यम से दुनिया भर में प्रचारित की गई है। बताया जाता है कि कैप्टन विलियम किड नामक एक समुद्री लुटेरे ने इसी स्थान पर अपना खजाना छिपाया था। इसके बाद ऑक आइसलैंड में छिपे खजाने को खोजने के लिए करोड़ों डॉलर खर्च कर दिए गए, लेकिन आज तक वहां छिपे खजाने को नहीं खोजा जा सका। बेबीलोन में 2000 साल पहले सच में हैंगिंग गार्डन थे या नहीं, यह अभी तक रहस्य है। 250 ईसा पूर्व कई इतिहासकारों ने अपनी किताबों में बेबीलोन में हैंगिंग गार्डन का जिक्र किया है। उन्होंने इस हैंगिंग गार्डन को दुनिया का अजूबा बताया था। हालांकि हैंगिंग गार्डन के बारे में कोई भी पुरातात्विक सबूत नहीं पाए गए हैं। बेबीलोन और वर्तमान इराक में अभी तक हुई खुदाई में हैंगिंग गार्डन होने के कोई सबूत नहीं मिले हैं। अभी तक यह रहस्य बरकरार है। अमेरिका के पैंतीसवें राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी की हत्या किसने की और उनको किसने मरवाया, यह अभी भी बड़ा सवाल है। अमेरिकी इतिहास में यह सबसे बड़ा रहस्य माना जाता है। कई दशक बीत जाने के बाद भी जॉन एफ कैनेडी के हत्यारे को लेकर सभी एकमत नहीं है। 22 नवंबर उन्नीस को देश के डलास शहर में अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी को ली हार्वे ऑसवाल्ड ने गोली मार दी थी। कैनेडी की हत्या के दो दिन बाद ही जैक रूबी नाम के एक व्यक्ति ने ऑसवाल्ड की हत्या कर दी। इसके बाद 3 जनवरी उन्नीस को रूबी की लंग कैंसर की वजह से मौत हो गई। इतिहासकारों का मानना है कि अमेरिका के पैंतीसवें राष्ट्रपति की हत्या करना इतना आसान नहीं था, उनको साजिश के तहत मारा गया था। यह आज भी रहस्य है कि कैनेडी को किसने मरवाया। ऑस्ट्रेलिया के सत्तरवें प्रधानमंत्री हेरोल्ड एडवर्ड होल्ट तैराकी के दौरान गायब हो गए थे। वह 26 जनवरी उन्नीस को प्रधानमंत्री के पद पर काबिज हुए थे।
ऑस्ट्रेलिया के तत्कालीन प्रधानमंत्री मेनेजिस के रिटायर होने के बाद वह निर्विरोध निर्वाचित हुए थे। वह उसी साल आम चुनाव में शामिल हुए थे और उनको भारी जीत मिली थी। उनको आखिरी बार शेवियोट बीच पर देखा गया था। 17 दिसंबर उन्नीस को वह विक्टोरिया के शेवियोट बीच पर तैराकी कर रहे थे और इसी दौरान अचानक गायब हो गए। उन्हें बहुत खोजा गया, लेकिन वो कहीं नहीं मिले। आखिरकार 20 दिसंबर उन्नीस को उन्हें आधिकारिक तौर पर मृत घोषित किया गया, लेकिन उनका शव आज तक नहीं मिल पाया। यह अभी रहस्य है कि आखिर वह कहाँ लापता हो गए।